एक अच्छी हाउसवाइफ वही होती है जो कम खर्चे में घर को बहुत अच्छे से मैनेज करे, किसी चीज़ की कमी भी ना हो और कोई चीज़ वेस्ट भी ना हो। इसलिए आज शेयर करूँगी कुछ ऐसे tips जिनसे बेकार पड़े सामान से भी कुछ useful बनेगा और होगी बचत ही बचत और साथ में काम भी आसान हो जाएँगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा useful होने वाली है। दोस्तों, जो हमारी पार्टी वेयर रिंग्स होती हैं ना, मोस्टली गोल्ड की या डायमंड की होती हैं। और क्या होता है, जब हम इन रिंग्स को एक ही साथ पाउच में रख देते हैं ना, तो टकरा कर के ना इनके डायमंड लूज़ पड़ जाते हैं, कभी-कभी निकलने का भी डर बना रहता है। तो ऐसे में आप कोई भी ऑर्गेनाइज़र घर पे ही रखे सामान से बना सकते हैं। ये मेरे पास एक वेस्ट फ़ोटो फ्रेम का डब्बा रखा था, जिसे मैं अब किसी भी काम में नहीं ले रही थी। थोड़ा सा ही हिला हुआ था, मैंने टेप से इसे भी पेस्ट कर लिया। अभी इस तरह के फॉर्म्स दोस्तों पाउचेस में आते रहते हैं, बहुत सारे अप्लाइंसेस में भी आते हैं। मैं इन्हें संभाल के रख लेती हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कभी-कभी काम में आ जाते हैं। तो इस बॉक्स के साइज़ का फॉर्म मैंने पहले कट कर लिया है और इस पर देखिए ये आराम से आ भी रहा है। अब इसके अंदर मैं जितनी भी रिंग्स मुझे लगानी है ना, उसके हिसाब से जो है ना कट लगा लूँगी। अगर आपको ज़्यादा रिंग्स रखनी है तो कट आप ज़्यादा लगाइए। अब देखिए बहुत ही आराम से इसमें सारी रिंग्स अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएँगी। और दोस्तों साइड में जो स्पेस बचा है ना, उसे भी हम यूज़ कर लेंगे। इसमें या तो आप गोल्ड की चेन लगा दीजिए, कोई आप अपना ब्रेसलेट लगा दीजिए। मैं यहाँ पे मेरी जो वॉच है ना, इसे मैं लगा दूँगी। तो दोस्तों देखा आपने वेस्ट पड़े डब्बे से कितना अच्छा ज्वेलरी ऑर्गेनाइज़र बना है। ज्वेलरी देखने में भी अच्छी लग रही है और टोटली सेफ भी है। तो आई होप आपको ये वाला आइडिया पसंद आया होगा। दोस्तों इस तरह की जो मिनरल वाटर की बॉटल्स होती है ना, थोड़े दिन तो हम इन्हें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जैसे ही इनकी ऐसी शेप ख़राब हो जाती है ना, हम इन्हें फेंक देते हैं। तो फेंकना नहीं है, मेरे बताए तरीके से इस्तेमाल कर लीजिए। पेचकस को गर्म करके नीचे वाली जगह पे तीन चार होल बना लीजिए और इन्हीं होलों के थ्रू इसमें पानी डाल लीजिए। तो लीजिए तैयार हो गया है हमारा पानी छिड़कने वाला ऑर्गेनाइज़र। दोस्तों जब भी बारिश आती है, आंधी तूफान आते हैं, तो पौधों के पत्तियों पे ढेर सारी धूल जम जाती है। तो ऐसे में हम किसी बर्तन में पानी लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा हाथों से ही छिड़कते हैं। टाइम भी बहुत लगता है और हाथ भी दर्द होने लगते हैं। तो इस ऑर्गेनाइज़र से पत्तियों के बाद जितनी भी धूल जमी है ना, सारी की सारी सेकंडों में उतर जाती है और पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा फ्रेश महसूस करती हैं। वैसे तो इस तरह से छिड़काव करने वाले मार्केट में बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज़र मिलते हैं, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा महँगे आते हैं। लेकिन जब फ्री में एक ऑर्गेनाइज़र घर पे ही बन रहा है, वो भी वेस्ट चीज़ से, तो हम क्यों ना बनाएं। तो दोस्तों आइडिया कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताना, पसंद आए तो दोस्तों में भी शेयर कर देना। दोस्तों बच्चे छोटे हों या बड़े हों, लेकिन इस तरह के पाउचेज स्टेशनरी सामान में बच्चे खरीदते ही रहते हैं और बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं। और हम लोग क्या करते हैं भाई, पाउच निकाला, स्टेशनरी सामान निकाला, उसके बाद इसे फेंक देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इनसे इतना बढ़िया ऑर्गेनाइज़र बन जाता है जो आपके एक नहीं बल्कि दो दो प्रॉब्लम का सोल्यूशन करेगा।
तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी न्यूज़पेपर ले लेते हैं और इसे इस तरह से ना फोल्ड कर लेते हैं और नाप लेते हैं इस बॉक्स के साइज़ का। बड़ा है तो थोड़ा सा फोल्ड कर लेते हैं और थोड़ी सी इसके अंदर मुझे देनी है थिकनेस, तो मैंने दो तीन पैम्पलेट लगा लिए हैं और टाइटनेस देनी है तो मैंने टूथब्रश का यानी जूस टूथब्रश का भी इस्तेमाल कर लिया है। और लास्ट में मैंने इसके ऊपर लगाया है फेविकोल, इसे पेस्ट कर लेंगे और इसे बॉक्स के बीचों बीच फिट कर देंगे। दोस्तों, हम जब कभी भी किसी पार्टी में, फ़ंक्शन में जाते हैं ना, तो सबसे ज़्यादा डर हमें अपनी चूड़ियों का होता है। कहीं चूड़ियाँ कुछ सेट में कम ना रह जाएं, कुछ गलत चूड़ियाँ ना लग जाएं या कहीं चूड़ियाँ कुछ टूट ना जाएं। तो इस तरह से ये ऑर्गेनाइज़र बन जाता है आपके महंगे महंगे चूड़ियाँ और कड़े रखने के लिए। और इसके अंदर इतना ज़्यादा स्पेस होता है ना कि साइड पे आप अपने लिपस्टिक, सिंदूर, काजल या बिंदी कुछ भी इसमें रख सकते हैं। तो है ना अच्छा ऑर्गेनाइज़र। आप बाज़ार से इस तरह के ऑर्गेनाइज़र ख़रीद के लाते हैं ना, बाहर आने जाने के लिए, कुछ मेकअप रखने के लिए जो सामान ख़रीद के लाते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा महंगे आते हैं इस तरह के बॉक्सेस। और इसके अंदर अभी भी इतना स्पेस बाकी है कि आप इस तरह के जो कॉम्पैक्ट होते हैं ना, वो भी साइड पे रख सकते हैं। मैंने आपको रख के नहीं दिखाया है। तो ना सिर्फ बाहर आने जाने के लिए बल्कि घर के भी बहुत सारे ज़रूरी सामान आप इसमें रख सकते हैं। देखने में अच्छा लगेगा और सामान भी हमारा ऑर्गेनाइज रहेगा। तो दोस्तों, कैसा लगा है ये आइडिया आपको? अगर useful लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। तो भाई अब इस बॉक्स का दूसरा इस्तेमाल भी देख लेते हैं जो मेरा फेवरेट है, क्योंकि मैं इसे रोज़ यूज़ करती हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, ठीक इसी तरह से इसे किसी भी एक जगह से कट कर लेंगे और कट करने के बाद जो चूड़ियाँ रखने के लिए हमने टूल बनाया था ना, वो इसमें बीचों बीच लगा देंगे और बाहर की तरफ लगा देंगे इस तरह से घुमाते हुए टिश्यू पेपर जहाँ पे हमने कट लगाया था। टिश्यू पेपर किचन का इतना ज़रूरी आइटम है जो हमें थोड़ी थोड़ी देर में चाहिए होता है। कुछ हमने ऑयली बनाया है तो ऑयल एब्जॉर्ब करने के लिए चाहिए, हमें पसीना आ रहा है, हमारे हाथ गीले हैं तो हमें मिनट मिनट में टिश्यू पेपर की ज़रूरत पड़ती रहती है। ऐसे में हम टिश्यू पेपर को जो है ना किसी ऐसी जगह नहीं रख सकते हैं जहाँ पे उसे निकालने में परेशानी हो। तो तो डबल साइडेड टेप लगा के इसे किचन में किसी भी ऐसी जगह पे लगा दीजिए जहाँ पे आप और साथ में बच्चे भी इसे आसानी से यूज़ कर पाएँ। और इस ऑर्गेनाइज़र की सबसे ख़ास बात मुझे ये लगी कि एक बार में सिर्फ एक ही टिश्यू पेपर बाहर आता है, यानी वेस्टेज भी नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर थोड़ा सा ठंडे दिमाग से सोचा जाए ना तो बेकार पड़ी चीज़ों से भी हम घर को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो दोस्तों, बॉक्स के दोनों ही आइडियाज़ बहुत useful है, लेकिन आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद आया ज़रूर बताना। इसी के साथ बारी आती है आज के आखिरी टिप की। दोस्तों, वैसे तो हम बच्चों के टिफ़िन में या किसी के भी लंच में होम फॉइल नहीं यूज़ करते हैं, लेकिन कभी कभार नैपकिन्स नहीं है या कोई इमरजेंसी है तो होम फॉइल हमें रखना भी पड़ता है और इस यूज़ होम फॉइल को हम लोग फेंक देते हैं। तो भाई ये यूज़ होम फॉइल बहुत ही ज़्यादा काम का है, खासकर तब जब कोई ऐसा टिफ़िन हो जो लूज़ हो और हमें गीली सब्जी रखनी हो। तो इसे थोड़ा सा लगाते हैं ना तो टिफ़िन बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाता है, सब्जी बिल्कुल भी नहीं गिरती है। इसे हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं।
बहुत बार हम सफ़र में जाते हैं तो दवाई कुछ ऐसी लेके जाते हैं जो लीक होने का डर बना रहता है। होम फॉइल से इसे कवर कर दीजिए, इसके खुलने का, दवाई गिरने का डर ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो के एंड में बस यही कहना चाहूँगी कि थोड़ी सी स्मार्टनेस टाइम और पैसा दोनों की बचत करती है। तो दोस्तों, आइडियाज़ अगर थोड़े बहुत भी आपको useful लगे हों तो लाइक, कमेंट के साथ साथ शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी।